हेलो एवरीवन तो आज ना हम लोग बनाने जा रहे हैं मैगी का Manchurian. अगर आप लोग चाइनीज़ लवर हो ना तो ये रेसिपी तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने ना एक कप के करीब पत्ता गोभी ली थी। उसको मैंने ग्रेट करके ना उसमें से थोड़ा पानी निकाल दिया था मतलब ज़्यादा नहीं निकाला, थोड़ा सा निकाल दिया था। फिर उसमें मैंने लाल मिर्च डाली और नमक डाला, गरम मसाला और चाट मसाला डाला। उसके बाद मैंने इसमें दो चम्मच के करीब डाल दिया कॉर्नफ्लावर। और उसके बाद यहाँ पे मैंने ना एक बड़ा चम्मच भर के इसमें मैदा का डाला था। आप लोग देख सकते हो कितना भर के डाला है। उसके बाद इन सब चीज़ों को हम लोग ऐसे मिला लेंगे। तो अगर आप लोग सोच रहे हो अभी तक मैगी तो मैंने डाली नहीं तो भाई अब डालेंगे मैगी। मैगी पहले ना डालने का ये रीज़न है कि पत्ता गोभी और जब हम लोग मैदा को ज़ोर से मिलाते हैं ना तो मैगी का पता नहीं चलता। अगर हम हम लोग बाद में ऐसे डालेंगे तो मैगी उसमें दिखती है हम लोगों के Manchurian में। तो मैगी के साथ मैंने एक पैकेट मैगी को मैंने थोड़ा सा ना तोड़ कर ऐसे फिर बॉईल किया था और उसके बाद मैंने उसको अच्छा सा जैसे बॉईल करने के बाद निकाल लिया और इसमें डाल दिया। थोड़ा सा मैगी का मसाला भी डाला था। अच्छे से हम लोगों का डो मैंने बनाकर और उसकी बॉल्स बना ली ऐसे, ये आप लोग देख सकते हैं ना। तो आप लोग मीडियम साइज़ की बॉल्स बना लीजिएगा और उनको ऐसे हम लोग फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करेंगे हम लोग इनको मीडियम टू हाई फ्लेम पे। कुछ करीबन दो से तीन मिनट में इनमें बड़ा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी हो चुकी है ना। तो बस ये देखिए, एकदम इसमें हम लोगों की मैगी भी दिख रही है। तो ये तो बिल्कुल एकदम हो चुकी हैं और अब हम लोग इसके लिए सॉस बना लेंगे अपने Manchurian के लिए। उसमें हम लोग स्लरी डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब कॉर्नफ्लावर लिया था। उसमें मैंने दो से तीन चम्मच के करीब पानी डाल दिया है। अच्छे से हम लोग इनको मिला लेंगे और हम लोगों की स्लरी बन चुकी है। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई में से ऑयल को निकाल दिया था और जब थोड़ा सा ऑयल रह गया ना, तब इसमें मैंने ये डाल दी पत्ता गोभी। तो यहाँ पे मैं शिमला मिर्च वगैरह नहीं डाल रहा, अगर आप लोग चाहो तो डाल सकते हो। और पत्ता गोभी के बाद मैं इसमें डाल रहा हूँ टमाटर और प्याज। तो टमाटर और प्याज को मैंने ऐसे बड़ा बड़ा काट लिया था। आपके फ्रिज में जो भी सब्ज़ी हो, अगर शिमला मिर्च, लाल, पीली, हरी कोई भी है तो वो आप लोग डाल सकते हो। और ये देखिए अच्छे से मैंने इनको कर लिया, एकदम क्रंची सी होगी ना हम लोगों की वेजिस तो ये देख सकते हैं आप लोग। अब हम लोग इसमें डालेंगे सॉस। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल रहा हूँ टमेटो सॉस, सोया सॉस और शेज़वान सॉस। तो ना शेज़वान सॉस डालने के बाद ज़्यादा चिली सॉस वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ना ही यहाँ पे मैं नमक मिर्च डाल रहा हूँ क्योंकि मुझे ठीक लग रहा था। और सच में आप लोगों को बताना भूल गया, आप लोग लहसुन अदरक चाहो तो डाल देना।
और अगर आप लोगों को यहाँ पे ग्रेवी वाला Manchurian बनाना है तो आप लोग इसमें पानी डाल सकते हैं और ज़्यादा। तो मैं यहाँ पे ड्राई और ग्रेवी वाला मिक्स सा Manchurian बना रहा हूँ। तो मैंने यह ना तो ज़्यादा पानी डाला है और ना तो ज़्यादा ड्राई रखा है। तो ये हम लोगों का Manchurian मैगी का बनकर एकदम बढ़िया सा आय हाय रेडी है। तो आप लोग इसको ना ट्राई ज़रूर करना। मिलता हूँ किसी और रेसिपी में। Bye bye. और हाँ, एक बात मैं बोलना भूल गया, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है ना? तो आप लोग कर ही दोगे। बाय।